आज मैं बात करूंगी कि हम अपने पहले तो पर्सनल ईयर को समझें कैसे। पर्सनल ईयर को बहुत आसानी से कैलकुलेट किया जा सकता है। अगर आप कर सकते हैं कि जैसे मेरी डेट ऑफ बर्थ है 26 सितंबर, तो मैंने 26 सितंबर लिया और मैंने उसमें ऐड किया, प्लस करना है, 26 को प्लस किया 9, 9 को प्लस किया मैंने 2024, तो मेरे जो आया वो आया 16 टोटल करने पे, तो वो हुआ नंबर 7, यानी 2024 जो 8 नंबर का साल है वो मेरे लिए 7 नंबर पे है, पर्सनल ईयर 7। ठीक है, इस तरह आप कैलकुलेट कर लें। अगर नहीं कर सकते तो दिए गए नंबर पे आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। फ़ीस बहुत ज़्यादा नहीं होती, कम होती, लेकिन उसमें बता देते हैं, कुछ remedies भी साथ में देते हैं कि जिससे आपका साल जो है, जो हर्डल्स, जो चीज़ें आपके काम रुक रहे हैं वो काम स्मूथली चलते हैं। तो आइए मैं बताती हूँ कि जो नंबर 1 पर्सनल ईयर पे जो लोग आएंगे, जिनका टोटल करने पे पर्सनल ईयर 1 पे आएगा, उनके लिए ये साल बस एक मिला जुला साल रहेगा और इसमें ये ज़्यादातर बीमारियां देखेंगे, प्रॉब्लम देखेंगे, अचानक से बीमार हो जाना, बल्कि ऐसे लोग जो हैं वो दिसंबर से ही बीमार पड़ना शुरू हो जाएंगे और अचानक कोई टेंशन आ सकती है, फाइनेंशियल लॉस आ सकता है, क्योंकि 1 के लिए 8 जो होता है वो एनिमी नंबर होता है। ठीक है जी। अब हम बात करते हैं पर्सनल ईयर 2 वालों के लिए 2024 कैसा रहेगा, जिनका पर्सनल ईयर 2 पे आ रहा है तो 2024 वो यूनिवर्सल है ना, सबके लिए है, लेकिन जो डेट ऑफ बर्थ को हम कैलकुलेट करके करेंगे तो पर्सनल ईयर 2 के लिए साल कैसा रहेगा। तो जो पर्सनल ईयर 2 जिनका लगेगा, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में ड्राइवर नंबर या कनेक्टर नंबर 9 है या 8 है या 2 ही है, तो उनके लिए तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम लाएगा, लेकिन इसके लिए आपको किसी अच्छे न्यूमरोलॉजिस्ट से कंसर्न करना पड़ेगा कि आप उनसे पूछ सकते हैं। अदरवाइज़ मैं वैसे बता देती हूँ कि नंबर 2 जो है वो बहुत ही फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करेंगे इस साल। आप लोगों को ऐसा लगेगा कि मुझे कुछ करना चाहिए, अपनी पर्सनल ग्रोथ पे आप बहुत जो है वो सोचेंगे कि मुझे अच्छे कपड़े पहनने चाहिए, मुझे अपने बारे में कुछ सोचना चाहिए, मुझे अपना वेट कंट्रोल करना चाहिए। तो इस तरह ये आपको लेके चलेगा और मिला जुला साल होगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब हम बात करते हैं पर्सनल ईयर 3 जिन लोगों के बर्थ चार्ट में आ रहा है 2024 कैसा रहेगा, क्योंकि 3 और 8 का एक अच्छा कॉम्बिनेशन होता है, तो 3 जो हैं, जो पर्सनल ईयर 3, उन लोगों के लिए अच्छा नहीं होगा जो किसी भी मंथ में नंबर मतलब 6, ठीक है, 6 तारीख को, या आप ये समझ लें कि 15 तारीख को, मतलब जो टोटल करने पे 6 पे आता है उसमें अगर आप पैदा हुए हैं तो उनके लिए ये अच्छा नहीं होगा। जैसे 24 हो गई, 6 हो गई, आपके इस तरीके से आप देख लीजिए, उनके लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन अदरवाइज़ सब के लिए बहुत अच्छा होगा। बहुत विजडम का नंबर है, जुपिटर का नंबर है, तो बहुत ही आप लोगों को बड़े अच्छे मशवरे देंगे, लोग आपसे मशवरा लेना पसंद करेंगे। और जो अधूरे काम आपके पर्सनल ईयर 2 में रह गए थे वो अब आप अपने बड़े अच्छे से उसको आगे लेके चलेंगे। ये पर्सनल ईयर 3 बहुत अच्छा जाएगा। इसी तरह देखते रहिए मेरा चैनल, और अगर आपको कोई सवाल करना है तो दिए गए नंबर पे आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।